हेलो एंड नमस्ते, मेरा नाम बलवंत भंडारी है और अब हम स्टार्ट करेंगे अपना next topic, concept of mental health wellbeing according to yoga sutra of Patanjali. तो पतंजलि के योग सूत्र के अनुसार मानसिक स्वास्थ्य की अवधारणा। Mental health. Mental health is an important component of overall health and well-being. It can be defined as a state of psychological and emotional well-being in which an individual is able to use learning abilities, can function constructively and fruitfully in society, and can meet with the ordinary demands of everyday life. तो mental health जो है उसको हम अपनी ओवरऑल हेल्थ बोल सकते हैं। फिजिकल हेल्थ भी इंपॉर्टेंट है, but as compare to physical health हमारी जो mental health है उसका जो दर्जा है, उसकी जो इंपॉर्टेंस है वो ज़्यादा है। एग्जाम्पल के तौर पे अगर कोई पर्सन फिजिकली फिट है, फिजिकली हेल्दी है, बट अगर वो मेंटली वीक होगा, डिस्टर्ब्ड होगा, मेंटल डिसऑर्डर से अगर वो ग्रस्त होगा, जैसे कि डिप्रेशन, एंजाइटी, इंसोम्निया, हाइपरटेंशन, ठीक है, इस तरह की जो भी आ, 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 जो मेंटल डिसऑर्डर्स है अगर वो उससे ग्रस्त होगा, भले ही वो फिजिकली फिट है, तो क्या होगा, वो अपनी जो वर्क है, जो अपना टास्क है, उसको सही तरीके से परफॉर्म नहीं कर पाएगा, डीमोटिवेटेड रहेगा और यहाँ तक कि उसका किसी भी काम को करने में मन नहीं लगेगा, ठीक है, सोशली वो कनेक्टेड नहीं रहेगा, लोगों से मिलने जुलने में वो डरेगा, हिचकिचाएगा। तो हम बोल सकते हैं कि अगर वो फिजिकली फिट है लेकिन अगर वो मेंटली वीक होगा, ठीक है, डिस्टर्ब होगा, तो उसका जो जो इफेक्ट है उसकी फिजिकल हेल्थ में भी देखने को मिलता है। और ऑन द अदर हैंड अगर कोई पर्सन फिजिकली अनफिट है, तो आपने ऐसे देखा होगा कि कुछ ऐसे लोग होते हैं जो फिजिकली अनफिट होते हैं, हम बोल सकते हैं कि हैंडीकैप्ड होते हैं, हाथ नहीं होते हैं, तो वो हाथ वाले काम जो है वो अपने पैरों से भी कर लेते हैं, और जिनके पैर नहीं होते हैं वो अपने पैरों वाले काम जो है अपने हाथों से भी कर लेते हैं। आंखें नहीं होती हैं तो वो अपनी सेंसेस का यूज़ करते हैं, अपनी इंद्रियों का यूज़ करते हैं, क्योंकि वो मेंटली स्ट्रांग है, ठीक है, वो हार नहीं मानते, वो मोटिवेट खुद भी होते हैं और दूसरों को भी करते हैं। अब देखो वो दूसरों को भी मोटिवेट करते हैं, यानी कि वो सोशली कनेक्टेड भी रहते हैं। तो इस तरह का जो पर्सन होगा, जो मेंटली स्ट्रांग होगा, वो अपनी डेली डिमांड्स को भी फुलफिल कर पाएगा, जो उसकी रोज़मर्रा की जो ज़रूरतें हैं ना उसको भी वो फुलफिल कर पाएगा, अपने टास्क को भी वो प्रॉपर तरीके से परफॉर्म कर पाएगा, ठीक है। तो यही चीज़ है कि जो आपकी mental health है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है आपकी डेली लाइफ में। Yoga is known to play significant role in the development of mental health as well as in the treatment and prevention of mental health problems. तो योग हमारी मानसिक स्वास्थ्य में बढ़ोतरी के लिए महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है और साथ ही साथ हमारी मेंटल डिसऑर्डर्स के ट्रीटमेंट एंड प्रिवेंशन में भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है।
In the Yoga Sutra of Patanjali, Maharshi Patanjali begin with the concept of Chitta Vritti Nirodha, that is to block the pattern of consciousness. तो योग की सबसे accurate text the Yoga Sutra of Patanjali में महर्षि पतंजलि जी योग की शुरुआत चित्त वृत्तियों के निरोध से कहते हैं। वो कहते हैं कि जो चित्त है ना, जो हमारी जो consciousness है, जो चेतना है, उसमें जो अनवांटेड थॉट्स आते हैं जाते हैं, उन थॉट्स को रोकना ही योग है। उनको निरोध करना, उनको रोकना ही इंपॉर्टेंट है, वो ज़रूरी है ताकि हमारी जो फर्दर प्रैक्टिस होती है, जो जैसे कि asanas, pranayama, मेडिटेशन, उसमें हमारा जो फोकस है वो बना रहे। ठीक है। He described various therapeutical aspects in his Yoga Sutra. We can begin with these concepts for promotive, curative and preventive aspects in relation to mental well-being. Patanjali explains about the disturbance of the mind and the development of disease, that is Vyadhi, their symptoms and process to overcome them. तो महर्षि पतंजलि ने अपने योगिक टेक्स्ट में वेरियस थेराप्यूटिकल एस्पेक्ट्स यानी कि चिकित्सकीय पहलुओं को डिस्क्राइब किया है कि वो कौन-कौन से ऐसे ऑब्स्टिकल्स हैं, ऐसे कौन-कौन से बाधाएं हैं जिसकी वजह से हमारी बॉडी में जो मेंटल डिसऑर्डर्स हैं, जो मानसिक जो व्याधियाँ हैं वो डेवलप होती हैं, उनके सिम्टम्स क्या हैं, ठीक है, और उसके बाद वो हमारे बिहेवियर में कैसे रिफ्लेक्ट होते हैं और हम उनसे कैसे बचाव कर सकते हैं, इस चीज़ के बारे में अब हम समझेंगे। Causes of Faulty और poor mental health according to the Yoga Sutra of Patanjali, यानी कि पुअर mental health के कारण क्या है, कॉजेस क्या है, वो इसमें बताए गए हैं। PSY chapter 1 samadhi pad 30 sutra says Patanjali. There are 9 disruptive forces और obstacles of consciousness, यानी कि पतंजलि योग सूत्र के चैप्टर फर्स्ट में, पतंजलि योग सूत्र में 4 चैप्टर हैं, उसमें जो पहला चैप्टर है samadhi पाद, उसमें 30 सूत्र, उसमें सेज पतंजलि जी कहते हैं जो मानसिक व्याधियां हैं उसके होने के लिए वो कैसे हमारे शरीर में उत्पन्न होती हैं, ठीक है, कैसे वो डेवलप होती हैं, ये ऑब्स्टिकल्स, कुछ बाधाएं बताए रख, बता रखी हैं, कुछ ऐसे डिस्ट्रप्टिव फोर्सेस हैं जिन जो एक तरह से रिस्पॉन्सिबल है हमारे शरीर में जो मानसिक जो व्याधियां होती हैं उनके उत्पन्न होने की। तो वो 9 है। सबसे पहला है व्याधि, जिसको डिजीज बोला गया है, सत्यान मेंटल लेजीनेस और डलनेस यानी कि मानसिक जड़ता, संशय दैट इज डाउट, प्रमाद लैक ऑफ एंथुजियाज्म, इसको भी हम आगे चलकर और समझने की कोशिश करेंगे, ये शॉर्ट में है, ठीक है। तो प्रमाद का मतलब इसमें बोला गया है लैक ऑफ एंथुजियाज्म यानी कि उत्साह की कमी होना, आलस्य लथार्जी, अविरति लैक ऑफ डिटैचमेंट यानी कि चीज़ों से ज़्यादा अटैचमेंट होना ही लैक ऑफ डिटैचमेंट हुआ।
भ्रांति दर्शन, फॉल्स परसेप्शन, मिथ्य धारणा और रॉन्ग नॉलेज। अलब्ध भूमिकत्व, failing to attain stages of practice, यानी कि जो फाइनल स्टेज है उसको अचीव ना कर पाना, परफेक्शन को अचीव ना कर पाना। अनवस्थितत्व, अनस्टडीनेस और इंस्टेबिलिटी इन कंसंट्रेशन, ठीक है, तो कंसंट्रेशन नहीं कर पाना, इसको अब हम डिटेल में समझने की कोशिश करेंगे। तो ये नाइन obstacles हैं जिनकी वजह से, ये कारण है मेंटल जो डिसऑर्डर्स हमारी बॉडी में डेवलप होते हैं ना, ये इन्हीं कारणों की वजह से होते हैं। ओके, सबसे पहले है डिजीज, Vyadhi, रोग। Disease will come at some times or another, usually stomach disorders or those related to the brain or other organs, causes sadness, loneliness, depression etcetera. तो जो डिजीज है, जो बीमारियां हैं, लाइक कॉन्स्टिपेशन, डायरिया, कॉन्स्टिपेशन यानी कि कब्ज, डायरिया यानी कि दस्त, और एनी स्टमक रिलेटेड प्रॉब्लम्स, इनसे भी हो सकती है बीमारियां, क्योंकि जो पेट है वो हमारी कई सारी बीमारियों की जड़ है। या फिर हमारे ब्रेन के थ्रू या किसी पर्टिकुलर ऑर्गन के थ्रू, लाइक किडनी के थ्रू किडनी स्टोन, हार्ट के थ्रू हार्ट हार्ट अटैक की जो प्रॉब्लम्स होती हैं, पेनक्रियाज के थ्रू डायबिटीज़, ठीक है, इंसुलिन का सिक्रेशन कम होना, या किसी अदर जो बॉडी के जो ऑर्गन्स हैं उसके थ्रू हमारी बॉडी में जो डिजीज़ है, जो बीमारियां हैं वो उत्पन्न होती हैं, ठीक है। तो भले ही हम इन कंडीशंस में फिजिकली अनफिट है, ठीक है, फिजिकली जो डिसऑर्डर्स हैं हम उससे ग्रस्त हैं, लेकिन कहीं ना कहीं इसका जो इफेक्ट है वो हमारी mental health पर भी तो पड़ता है। हमें फ्रस्ट्रेशन होता है, ठीक है, डिप्रेशन होता है, सैडनेस, लोनलीनेस, ठीक है। तो ये जो चीज़ें हैं, समझने वाली बात है कि अगर बीमारी हमें है, फिजिकली अगर हम अनफिट हैं, तो उसका जो इफेक्ट है वो हमारी mental health पर भी पड़ेगा, पड़ता है, ठीक है। इसका एक, एक और एक हम एग्जाम्पल समझ लेते हैं। फिजिकली अनवेल होने की वजह से, ठीक है, फिजिकली अनफिट होने की वजह से सपोज हम बेड रेस्ट पे आ गए, वर्क नहीं कर पा रहे, जॉब नहीं कर पा रहे, जॉब चली गई, सैलरी नहीं मिलेगी, ठीक है। देखो फिजिकली अनफिट थे, बेड रेस्ट पे आ गए, जॉब चली गई, काम नहीं कर पा रहे, सैलरी नहीं मिलेगी, तो घर खर्च कैसे चलेगा, टेंशन होगी, डिप्रेशन होगा, फ्रस्ट्रेशन होगी, ठीक है, तो मेंटल डिसऑर्डर्स तो अपीयर होंगे होंगे। सेम किसी तरह की बीमारी होने की वजह से बेड रेस्ट पे आ गए, स्टडी नहीं कर पाए, नहीं कर पा रहे हैं, स्कूल नहीं जा पा रहे हैं, एग्जाम आने वाले हैं, फेल हो जाएंगे, टेंशन होती है ना। तो यही चीज़ है, फिजिकल डिसऑर्डर की वजह से भी हमें मेंटल डिसऑर्डर्स देखने को मिलते हैं बॉडी में। तो यही चीज़ इसमें बताया गया है कि अगर आपको किसी तरह की Vyadhi है, रोग है, तो वो आगे चलकर मेंटल डिसऑर्डर में भी वो हमें बॉडी में देखने को मिलता है।
नेक्स्ट, मेंटल लेजीनेस और dullness, not to follow yoga even when desired, यानी कि इच्छा होने पर भी योग नहीं करना, उसको टालना, कल से करेंगे, फिर कल आया परसों से करेंगे, इस तरह से जो टालने की जो हैबिट होती है ना, इस तरह की जो हमारी मेंटालिटी होती है वो भी आगे चलकर मानसिक जो व्याधियां हैं वो उत्पन्न करती है। ठीक है, तो ये जो मानसिक जो हमारी जड़ता है, जो मानसिक आलस्य है, ठीक है, वो भी आगे चलकर जो, अ, मेंटल डिसऑर्डर्स हैं उसको भी क्रिएट करती है बॉडी में। Third, doubt, always be in doubt, mental duality like whether I will be able to do it और not, will yoga make me healthy और नॉट। ठीक है, तो हमेशा डाउट में रहना, संदेह में रहना कि क्या yoga मुझे, क्या योग करने से मैं फिजिकली और मेंटली फिट रहूंगा या नहीं रहूंगा। मतलब अभी स्टार्ट किया नहीं है, पहले से ही संदेह में रहना, डाउट में रहना कि अगर मैं इस तरह के टास्क को परफॉर्म करूंगा तो मुझे बेटर रिजल्ट मिलेंगे कि नहीं मिलेंगे। अगर मैं योग को स्पिरिचुअली करता हूं तो क्या मुझे मोक्ष मिलेगा कि नहीं मिलेगा। ठीक है, तो पहले से ही किसी भी टास्क को करने से पहले ही संदेह में रहना, ठीक है, डाउट में रहना। इस तरह का जो पर्सन है ना वो काफ़ी ज़्यादा शक्की तरह का होता है, हर चीज़ में वो शक करता है, हर चीज़ से वो परेशान रहता है। फिर आगे चलकर जो रिलेशनशिप्स होती है ना उसमें भी उसे, अ, इस तरह की जो प्रॉब्लम्स है उसे, अ, उसका सामना करना पड़ता है, क्योंकि वो हर चीज़ में डाउट करेगा। ठीक है, अपने काम में भी डाउट करता है, अपने रिलेशनशिप में भी वो डाउट करता है, तो वो बेमतलब का वो परेशान भी रहेगा, वो फ्रस्ट्रेटेड भी रहेगा, उसे गुस्सा भी आएगा। तो इसीलिए वो लोग जो हमेशा डाउट में रहते हैं उन्हें आगे चलकर जो मानसिक व्याधियां हैं वो अपनी बॉडी में देखने को मिलती है। Okay, fourth, lack of enthusiasm, not desire to perform yoga at heart. Lack of enthusiasm यानी कि उत्साह की कमी होना, तो दिल से, मन से योग नहीं करना, योग या किसी भी काम को नहीं करना। रोज yoga कर रहे हैं लेकिन दिल से नहीं कर रहे, मन से नहीं कर रहे, अपने काम को रोज कर रहे, रोज ऑफिस जा रहे, काम कर रहे, लेकिन मन से नहीं कर रहे। रोज स्कूल जाते हैं बट मन से नहीं जाते हैं। ठीक है, यानी कि किसी भी काम को करते तो है, करना है, लेकिन उसमें किसी तरह की इच्छा नहीं है, उत्साह नहीं है। तो इस तरह के जो लोग होते हैं ना वो भी बहुत जल्दी डिप्रेशन के शिकार होते हैं। ठीक है, तो यही चीज़ है कि आपका काम चाहे छोटा हो या बड़ा हो, उसे पूरी शिद्दत से करना चाहिए, पूरी इच्छा से करनी चाहिए। ठीक है, okay, fifth, lethargy, physical heaviness the reason for not doing yoga और एनी वर्क। तो हैवी बॉडी वेट होने की वजह से, मोटे होने की वजह से, ओबेसिटी होने की वजह से yoga नहीं करना, बॉडी में फ्लेक्सिबिलिटी कम है, yoga नहीं करना, ठीक है। बॉडी वेट ज़्यादा है जिसकी वजह से हम हमारे अंदर आलसपन रहता है, ठीक है, जिसकी वजह से हम योग नहीं करते हैं या हम किसी तरह की फिजिकल एक्टिविटी नहीं करते हैं, अपने काम को सही तरीके से परफॉर्म नहीं करते हैं, ठीक है। ये एक आलसपन रहता है जो हमें जकड़ के रखता है। तो इस तरह की जो मानसिक जड़ता है ना, वो भी आगे चलकर जो मानसिक जो व्याधियां हैं उसको क्रिएट करती है हमारी बॉडी में। Okay, next six, lack of detachment, craving for sense pleasure like addiction for anything. Lack of detachment यानी कि अटैचमेंट का ज़्यादा होना, तभी तो लैक ऑफ डिटैचमेंट हुआ, ठीक है। तो इसका मतलब यही है कि चीज़ों से अटैचमेंट, लगाव ज़्यादा रखना, like cellphone, vehicle, land, house, ठीक है, रिलेशनशिप डैमेज हो गया या कुछ लॉस हो गया या कोई रिलेशनशिप टूट गया तो दुख होगा। जितना अटैचमेंट होगा उतना दुख होगा। तो यही बोला जाता है कि आप किसी भी चीज़ से जो आपका अटैचमेंट है ना वो कम रखें, क्योंकि जितना ज़्यादा अटैचमेंट होगा उतना दुख होगा, जितना दुख होगा उतना डिप्रेशन भी होगा, लोनलीनेस, सैडनेस, हाइपरटेंशन, ठीक है, इस तरह के जो डिसऑर्डर्स हैं हमें अपनी बॉडी में देखने को मिलते हैं। तो इसलिए बोला जाता है कि चीज़ों से जो अटैचमेंट है वो कम रखिए, ठीक है, अपने आप को चीज़ों से थोड़ा डिटैच कीजिए। नेक्स्ट, फॉल्स परसेप्शन, भ्रांति दर्शन, इग्नोरेंस और रॉन्ग नॉलेज। तो योग से बेनिफिट्स लेने के लिए या स्पिरिचुअली आगे बढ़ने के लिए अगर रॉन्ग नॉलेज होगी तो आगे चलकर रिजल्ट हमें अच्छे देखने को नहीं मिलते हैं। या हमारा कोई भी एम है जिसे हमें अचीव करना है, उसके लिए जो भी हम प्रैक्टिस करते हैं, शुरुआत से ही अगर नॉलेज हमारी अधूरी है या रॉन्ग है तो आगे चलकर हम अपने एम को अचीव नहीं कर पाएंगे, जिससे क्या होगा, फ्रस्ट्रेशन होती है, गुस्सा आता है, डाउट होता है कि हमने तो प्रैक्टिस की थी, हमें अच्छा रिजल्ट नहीं मिला। तो इसलिए बोला जाता है कि रॉन्ग नॉलेज होना भी एक कारण बनता है आगे चलकर। जब आपको नॉलेज है चीज़ों की, ठीक है, या आप का कोई एम है जिसको आपको अचीव करना है, जिसके लिए आपने बहुत प्रैक्टिस की, ठीक है, स्टार्टिंग से ही आपकी आपकी जो नॉलेज थी वो अधूरी थी या गलत थी, तो आगे चलकर जब आप इतना समय देने के बाद अपने एम को अचीव करने के लिए आगे बढ़ते हैं तो आपको जब जो अचीवमेंट है वो नहीं मिलता है, आपको फेलियर अचीव होता है तो दुख होता है। तो इसलिए बोला गया है मिथ्या धारणा, अज्ञान, रॉन्ग नॉलेज आगे चलकर जो मानसिक जो व्याधियां हैं उसको उत्पन्न करने में ये भी रिस्पॉन्सिबल होता है।
Okay, eight, inability to achieve a final state, failure to concentrate and failing to attain stages of practice. तो फाइनल स्टेट यानी कि अंतिम अवस्था को अचीव नहीं कर पाना, परफेक्शन को अचीव नहीं कर पाना। योग स्टार्ट किया जोश के साथ, ठीक है, कुछ टाइम स्टार्ट किया, कुछ टाइम किया, फिर बाद में छोड़ दिया, परफेक्शन को अचीव नहीं किया, इनकम्प्लीट करके छोड़ दिया। म्यूजिक स्टार्ट किया, कुछ टाइम स्टार्ट किया, कुछ टाइम तक उसको कंटिन्यू रखा, बाद में छोड़ दिया, परफेक्शन को अचीव नहीं किया, कंप्लीट नहीं किया, इनकम्प्लीट ही छोड़ दिया। डांस सीखा स्टार्टिंग में, बट फिर बाद में कंटिन्यू नहीं किया, वो भी छोड़ दिया। स्विमिंग सीखी, वो भी स्टार्ट की, बाद में छोड़ दिया। देखिए, किसी भी चीज़ को आप शुरू करते हैं, छोड़ देते हैं, कंप्लीट नहीं करते, ये कभी-कभी चलता है, लेकिन हमेशा ऐसे ही करते हैं कि आप किसी भी चीज़ को स्टार्ट करते हैं, उसको कंप्लीट नहीं करते, उसको इनकम्प्लीट ही छोड़ देते हैं, परफेक्शन को अचीव नहीं कर पाते हैं। इस तरह की जो मेंटालिटी है ना, वो भी आपको आगे चलकर जो मानसिक जो व्याधियाँ हैं उससे रूबरू कराती है, ठीक है। तो किसी भी चीज़ को आप जब स्टार्ट करते हो ना, तो उसकी जो परफेक्शन है उसको अचीव जरूर कीजिए, ठीक है, कंटिन्यू कीजिए। अगर कोई भी काम को अगर आपको स्टार्ट करना है तो पहले सोचिए कि आप उसको कंप्लीट करेंगे कि नहीं करेंगे, नहीं तो वो तो वही हुआ ना कि आपने स्टार्ट किया फिर बाद में छोड़ दिया, समय की बर्बादी भी तो हुई। तो इसीलिए जो भी काम को करते हैं उसको पूरा कंप्लीट ही करना चाहिए। उसको इन इनकम्प्लीट अगर छोड़ते हैं और हमेशा करते हैं तो इस तरह की जो मेंटेलिटी है वो भी आपको आगे चलकर जो मानसिक जो रोग है उससे रूबरू कराएगा। Okay, ninth, unsteadiness in concentration, यानी कि एकाग्रता में अस्थिरता, अनवस्थितत्व। Inability to maintain the highest stage of yoga, यानी कि samadhi लाभ होने पर भी अधिक देर तक samadhi में ठहर नहीं पाना। वीक कंसंट्रेशन, यानी कि आपने परफेक्शन को तो अचीव कर लिया है, आप मेडिटेशन कर लेते हैं, लेकिन बहुत देर तक नहीं कर पाते हैं, क्योंकि मन की जो चंचलताएं हैं ना उस पर अभी तक कंट्रोल नहीं आ पाया है। क्योंकि ध्यान करते हैं, ध्यान टूट जाता है, क्योंकि अभी तक जो चित्त की जो वृत्तियां हैं ना उसको आप ब्लॉक नहीं कर पाते हैं, उसको रोक नहीं पाते हैं। जो चंचलताएं हैं आपके अंदर अब तक उतनी है जितनी पहले थी, यानी कि आपने परफेक्शन को अचीव तो कर लिया है, बट जल्दी जल्दी किया, चीज़ों को समझ कर नहीं किया, जल्दीबाजी में किया, ठीक है। सो इस तरह की जो प्रवृत्ति होती है ना, चीज़ों को जल्दी जल्दी सीखना, परफेक्शन को जल्दी अचीव कर लेना, तो इससे क्या होता है कि आप जब फाइनल स्टेट पे पहुंचते हैं तो तब आप उसमें स्टेबिलिटी को मेंटेन नहीं कर पाते हैं, तो इससे भी फ्रस्ट्रेशन होती है।
तो ये नाइन जो है ये ऑब्स्टिकल्स हैं, ये बाधाएं हैं जो कि कारण बनती है जो मानसिक जो जड़ता है, जो मानसिक व्याधियां हमारे शरीर में उत्पन्न होती है ना, उनके होने के जो मेन कॉजेस है, जो मेन कारण है, वो इन्हीं जो बाधाएं हैं, इन्हीं जो ऑब्स्टिकल्स हैं, इन्हीं के वजह से होते हैं और यही हमारी बॉडी में शो करती है। ठीक है, किस तरह से शो करती है, किस तरह से इफेक्ट करती है, वो हम समझेंगे। Effects on mental health, first chapter thirty one सूत्र, यानी कि थर्टी सूत्र में हमने नाइन ऑब्स्टिकल्स को समझा। जो नेक्स्ट जो सूत्र है, जो नेक्स्ट श्लोक है थर्टी वन, उसमें बता रखा है कि जो ये ऑब्स्टिकल्स है, ये जो बाधाएं हैं, जो एक कारण है, इसके बाद हमारे जो शरीर है उसमें जो इफेक्ट है किस तरह से वो शो करते हैं, किस तरह से वो रिफ्लेक्ट करते हैं। Maharshi Patanjali preciously explains the effects on the nine obstacles on mental health as number one sorrow, number two depression, number three trembling of the body, number four irregular breathing. Okay, number one sorrow, that is दुख। जब ये जो ऑब्स्टिकल्स जो अभी हमने समझे, ये जो नाइन ऑब्स्टिकल्स हैं, ये जब हमारे ऊपर हावी होते हैं, ठीक है, तो उसके नेगेटिव रिजल्ट के तौर पर पेन रिफ्लेक्ट होता है, दैट इज सॉरो और दुख ही होगा। नेक्स्ट डिप्रेशन, दौर्मनसा, यानी कि ये जो ऑब्स्टिकल जो अभी हमने समझे, जब हम अपने जो एम है उसको हम अचीव नहीं कर पाते हैं, जो हमारी जो इच्छाएं होती हैं, जो हमारे डिज़ायर्स होते हैं, जब हम उनको फुलफिल नहीं कर पाते हैं, तो क्या होगा, फ्रस्ट्रेशन होगी। जब फ्रस्ट्रेशन होगी तो फिर क्या होगा, वो एज अ शो करेगा हमारी बॉडी में, वो रिफ्लेक्ट होगा as a depression. Okay, third trembling of the body, अंगमेव जत्वा। ये जो ऑब्स्टिकल्स हैं इनकी वजह से क्या होता है, हमारी जो बॉडी है उसमें स्टेबिलिटी नहीं होगी, कॉन्सेंट्रेशन हमारा वीक होगा। ठीक है, तो जब हम yoga की प्रैक्टिस करेंगे, जब हम आसनास की प्रैक्टिस करेंगे, तो हमारे जो हाथ पैर है ना वो हिलेंगे, हम रुक नहीं पाएंगे किसी भी एक आसन में, हम कंफर्टेबल नहीं हो पाएंगे। ठीक है, तो बॉडी का अपने आप हिलना, हाथ पैर का अपने आप हिलना, ये हमारे माइंड से अपीयर होता है। ठीक है, ये हमारे, इसका मतलब ये है कि हमारी जो मन है ना उसमें अभी तक ठहराव नहीं है। तो यही चीज़ है कि बॉडी में ट्रेमलिंग होती है, जब हम किसी आसन को परफॉर्म करते हैं तो बॉडी शेक करती है, वो हिलती है। ठीक है, ये जो ऑब्स्टिकल्स हैं इनकी वजह से ये चीज़ शो होती है as a trembling. Fourth, irregular breathing, breathing श्वास प्रश्वास। तो ये जो ऑब्स्टिकल्स हैं इनकी वजह से इसके जो नेगेटिव जो आ, हम बोल सकते हैं जो इफेक्ट है वो हमारी बॉडी में किस तरह से शो होंगे कि हमारी जो ब्रीदिंग है वो फास्ट होगी। जब हम फ्रस्ट्रेटेड होते हैं, जब हम डिप्रेशन में जाते हैं, जब हम हमें गुस्सा आता है, जब हमारे जो डिज़ायर्स है वो जब वो फुलफिल नहीं हो पाते हैं तो हमें गुस्सा आएगा, हमें फ्रस्ट्रेशन होती है। तो इससे क्या होता है, हमारी सांसें चढ़ती हैं, हमारी सांसें फास्ट हो जाती हैं, वो इरेगुलर हो जाती है, वो नॉर्मल नहीं होती है, हमारा ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है। ठीक है, तो ये इस तरह से शो करता है बॉडी में।
Developing positive attitudes and feeling of cittaprasadana, a mind with a sweet nature, blissful and peace of mind. First chapter 33 सूत्र, ठीक है, उसी के नेक्स्ट सूत्र में अब देखिए एक सूत्र दूसरे सूत्र से इंटरकनेक्टेड है। तो इसमें आ, बोला गया है कि किस तरह के जो हमारे एटीट्यूड है वो हमारा होना चाहिए ताकि जो Vyadhiyan हैं इससे हम दूर रह सके। Further, Maharshi Patanjali recommends a person to inculcate the qualities to purify the mind as by cultivating or develop the right attitudes towards different kind of people. Number one, friendliness towards the happy. ठीक है, तो सेज पतंजलि जी कहते हैं कि किस तरह के लोगों के साथ मित्रता करो, दोस्ती करो, जो हैप्पी, जो लोग अपनी लाइफ में खुश रहते हैं ना, ऐसे लोगों को दोस्त बनाओ। ऐसे लोगों से घृणा नहीं करनी है, ऐसे लोगों से हमें हेट नहीं करना है कि वो इतना खुश क्यों है। ऐसे लोगों को मित्र बनाना है, ऐसे लोगों से फ्रेंडशिप करनी है। क्योंकि देखिए ये हमारा एक ह्यूमन नेचर होता है कि जिस तरह के एनवायरनमेंट में हम रहते हैं, जिस तरह की संगति में हम रहते हैं, उस तरह का जो नेचर है ना वो भी हमारा ऑटोमेटिकली वो हमारा बनने लग, लगता है। ठीक है, तो जिस तरह की हम संगति में रहते हैं हमारा जो ओवरऑल बिहेवियर है वो भी वैसा ही बनने लगता है। तो अगर हम अच्छे लोगों की संगति में रहेंगे तो हमारा बिहेवियर भी अच्छा ही रहेगा, और अगर हम गलत लोगों की संगति में रहेंगे तो हमारा जो बिहेवियर है वो भी नेगेटिव होगा, वो भी हम हम भी गलत का जो एक्टिविटीज़ है, जो गलत काम है, हम भी करने लगेंगे। ठीक है, तो ये ऑटोमेटिकली होता है। तो इसलिए बोला जाता है कि अच्छे लोगों की जो संगति हमें करनी चाहिए, ऐसे लोगों की संगति करनी है, ऐसे लोगों को दोस्त बनाना है जो अपनी लाइफ में हैप्पी रहते हैं, खुश रहते हैं, जिससे हम भी खुश रहेंगे। ठीक है, इससे क्या होता है, हमारा जो नेचर है वो, वो, वो भी एक तरह से हम बोल सकते हैं कि जब हम इस तरह के लोगों के साथ रहते हैं, इस तरह के एनवायरनमेंट में रहते हैं, तो हमारा जो ओवरऑल बिहेवियर है वो भी वैसा ही डेवलप हो जाता है।
नेक्स्ट, कंपैशन और मर्सी फॉर द अनहैप्पी।
तो बोला गया है कि वो लोग जो दुखी हैं, जो लोग हमेशा उदास रहते हैं, जो गरीब हैं, ऐसे लोगों की हमें मदद करनी चाहिए। ठीक है, अब इसका मतलब ये नहीं कि जो लोग गरीब हैं हम, हम वो हमारे दोस्त नहीं बन सकते। चाहे इंसान गरीब हो चाहे इंसान अमीर हो, अगर वो हैप्पी है, ठीक है, तो ऐसे लोगों को हमें अपना मित्र बनाना चाहिए, ऐसे लोगों से हमें फ्रेंडशिप करनी चाहिए। तो आ, कई ऐसे लोग भी होते हैं जो काफ़ी रिच होते हैं बट डिप्रेशन में रहते हैं, नेगेटिव होते हैं, तो नेगेटिव लोगों का साथ हमें कभी नहीं देना चाहिए, ऐसे लोगों से हमें मित्रता नहीं करनी चाहिए। ठीक है, तो बोला गया है कि वो लोग जो हमेशा दुखी रहते हैं, ऐसे लोगों को उनके दुख से निकालने की कोशिश करो। ठीक है, उनको सहारा दो, उनकी हेल्प करो, लेकिन उनसे मित्रता नहीं करनी, उनके साथ रहना नहीं है। ठीक है, तो ऐसे लोगों की हमें हम हेल्प कर सकते हैं, ऐसे लोगों के प्रति हमारे अंदर दया भाव होनी चाहिए। ठीक है, हेट नहीं होना है, क्योंकि अगर आप किसी के लिए घृणा करेंगे, अपने मन में किसी के, के लिए हेट रखेंगे, ठीक है, घृणा भाव रखेंगे, तो उससे क्या होगा, नेगेटिव इफेक्ट आपके ऊपर पड़ेगा, उसका तो होगा बाद में, लेकिन सोच आपकी खराब होगी, ठीक है। तो अपनी सोच को खराब क्यों करें? तो इसीलिए अच्छे लोगों के साथ हमें मित्रता करनी चाहिए, जो लोग अपनी लाइफ में खुश रहते हैं, खुश मिजाज रहते हैं ना, ऐसे लोगों से हमें मित्रता करनी चाहिए। और वो लोग जो अपनी लाइफ में हमेशा दुखी रहते हैं, ऐसे लोगों को हम कोशिश कर सकते हैं कि हम उनके दुख को कम कर सकें, ठीक है। ऐसे लोगों की हमें मदद करनी चाहिए। डिलाइट इन दी वर्चुअस, यानी कि जो हमारे माता पिता, हमारी जो गुरुजने हैं, ठीक है, जो हमारे आदर्श हैं, ऐसे लोगों की हमें रिस्पेक्ट करनी चाहिए, ऐसे लोगों के प्रति हमारे अंदर प्रसन्नता होनी चाहिए, ठीक है। तो जब भी हमारे पेरेंट्स हमारे सामने आते हैं, जब भी हमारे टीचर्स, हमारे जो गुरुजन हैं हमारे सामने आते हैं, तो उनको देखते ही हमारे अंदर प्रसन्नता का भाव होना चाहिए। तो यही चीज़ बोला गया है कि जो हमारे आदर्श हैं, ठीक है, हमारे जो माता पिता हैं, हमारे जो गुरुजन हैं, और जो ऐसे बड़े बड़े विद्वान जैसे स्वामी विवेकानंद, महात्मा बुद्ध, ऐसे लोगों की बारे में जो चर्चाएं जब हम सुनते हैं, इनकी स्टोरीज जब हम सुनते हैं, इनकी जो ग्लोरीज जब हम सुनते हैं, तो हमारे अंदर प्रसन्नता का भाव होना चाहिए इनके प्रति। इनके लिए हमें हेट नहीं करना है, ठीक है। कई लोगों को मैंने देखा अपने माता पिता से हेट करते हैं, कई लोगों को मैंने ऐसे देखा जो अपने गुरुजनों से हेट करते हैं। उससे नुकसान किसका हो रहा है? दूसरे का नहीं होता, खुद का होता है। तो किसी के लिए गलत भाव अगर हम खुद सोचते हैं तो अल्टीमेटली नुकसान हमारा ही होता है। तो यही चीज़ बोला गया है कि अपने माता पिता की रिस्पेक्ट करो, अपने गुरुजनों की रिस्पेक्ट करनी चाहिए हमें।
Indifference towards the immoral.
यानी कि वो लोग जो जिनका इन्वॉल्वमेंट गलत एक्टिविटीज़ में रहता है, जैसे कि क्रिमिनल्स, ऐसे लोगों को हमें अटेंड नहीं करना चाहिए, ठीक है। ऐसे लोगों को हमें इंपॉर्टेंस नहीं देना है। तो इन लोगों से हमें घृणा नहीं करनी है, ठीक है, इनको हमें जस्ट अटेंड नहीं करना है। जब हम इनको अटेंड करते हैं ना, तो उनको मोटिवेशन मिलता है कि हमने गलत काम किया है, लेकिन फिर भी मीडिया वाले हमारे पीछे हैं, पॉलिटिशियंस हमारे पीछे हैं, लोग हमारी स्टोरी जानना चाहते हैं, तो इनको बाइकआउट करो, इनका बहिष्कार करना चाहिए, ठीक है। इनको अपने समाज में पनाह नहीं देनी है। तो इस तरह का अगर हम काम करते हैं, देखो इनसे हमें घृणा नहीं करनी, बट इनको हमें इग्नोर करना है, ठीक है, इनको हमें अटेंड नहीं करना है, ये बात बोली गई है। क्योंकि अगर हम किसी से घृणा करते हैं ना, तो अल्टीमेटली हम अपने ही मन को खराब करते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ बोला गया है इसमें। Then the mindful stuff achieve the cittaprasadana, blissful and peace of mind. जो ये टर्म है ना चित्त प्रसादना, ये कई बार आपके क्वेश्चन पेपर, पेपर में आता है कि what do you understand by cittaprasadana, explain cittaprasadana. तो इसमें आपको यही लिखना है चारों चीज़ें।
Next, principles and practices of yoga for promoting mental health. तो किस तरह की प्रैक्टिस हमें करनी चाहिए वो बताया गया है इसमें। Patanjali ashtanga yoga second chapter 29 सूत्र से लेकर थर्ड चैप्टर थर्ड सूत्र, ठीक है। तो जो पतंजलि योग सूत्र का जो सेकंड चैप्टर है ना, उसका 29 सूत्र से स्टार्ट होते हुए थर्ड चैप्टर के तीसरे जो श्लोक है वहां तक जो एट लिम्स है उसकी चर्चा की गई है, ठीक है। किस तरह की ये जो प्रैक्टिस है अभी हम समझेंगे। Ashtanga yoga is a mode of yoga which consist of eight limbs और steps, that is yama niyama asana pranayama pratyahara dharana dhyana samadhi have been found to control the mental modification thereby helping in attaining good health, ठीक है। तो ये है कि जो ये एट लिम्स है ये एक तरह से स्टेयर्स है, ये एक चेन है, ये आगे पीछे नहीं हो सकती। ये जो प्रैक्टिस है ये हमें स्टेप बाय स्टेप करनी पड़ती है। सबसे पहले yama, universal morality, it improves external behaviour, यानी कि यम जो है ना, यम में भी एक्स्ट्रा फाइव लिम्स होते हैं। देखिए ये इसमें बहुत ही शॉर्ट में है। इसके बाद हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो हमारा अंतरंग और बहिरंग yoga है। उसमें हम एट लिम्स को अच्छी तरह से हम समझेंगे कि जो एट लिम्स है उसमें क्या क्या है, उसमें अंतरंग क्या है, उसमें बहिरंग क्या है। तो अभी जस्ट हम इसको शॉर्ट में समझेंगे। यम जो है इसमें भी एक्स्ट्रा फाइव पार्ट्स होते हैं, ठीक है, जिसकी चर्चा हम हमारे जो नेक्स्ट टॉपिक है अंतरंग और बहिरंग उसमें समझेंगे। तो यम का मतलब यही है कि आपका behaviour, your discipline, your behaviour towards the society कैसा होना चाहिए, ठीक है, आप लोगों के साथ किस तरह से बिहेव करें। नियम में personal observance, it improves internal behaviour, यानी कि आपका, आपके लिए आपका आ, हम बोल सकते हैं रूल्स, आपके रूल्स एंड रेगुलेशंस, आपको अपने आप को कैसे शुद्ध रखना है, ठीक है। तो यही चीज़ है इसमें। Asana, it improves body postures and steadiness. तो आसनास जो होते हैं ना वो हमारी बॉडी के जो पोस्चर्स है उसको इम्प्रूव करते हैं और बॉडी में स्टेबिलिटी को आ, लेके आते हैं ताकि हमारे बॉडी में ठहराव हो, ठीक है। तो यम नियम आसनास जो ये चीज़ें हैं ना सारी एट लिम्स, इसकी हम डिटेल में जो जो एक्सप्लेनेशन है, जो चर्चा है, मैं आपको नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है उसमें ही बताऊंगा। इसमें मैं आपको शॉर्ट में बता रहा हूँ क्योंकि ऑलरेडी जो ये टॉपिक है काफ़ी लंबा हो चुका है। Pranayama, breathing exercises and control of prana. तो आसनास में स्टेबिलिटी अचीव करने के बाद ही हम प्राणायाम की प्रैक्टिस करते हैं, ठीक है। Pratyahara, control of senses, non attachment, यानी कि अटैचमेंट कम करना। pratyahara का मतलब ही होता है अटैचमेंट कम करना, non attachment. Dharana, concentration towards inner और आउटर ऑब्जेक्ट। धारणा का मतलब होता है कंसंट्रेशन करना, फोकस करना, चाहे आप इनर ऑब्जेक्ट की तरफ करें या आउटर ऑब्जेक्ट की तरफ करें। इनर इनर ऑब्जेक्ट का मतलब होता है बॉडी के अंदर किसी एक पार्ट को, जैसे आगे चक्र की तरफ फोकस करना या अपने हार्ट की तरफ फोकस करना, ठीक है, या अपनी नेवल, अपनी नाभि की तरफ फोकस करना, ठीक है। तो इस तरह से हम इनर मेडिटेशन करते हैं। हम अभी धारणा कर रहे हैं, उसकी तरफ देख रहे हैं, फोकस कर रहे हैं। तो आउटर जो धारणा है उसमें हम जैसे ध्रुव तारा, चंद्रमा या कोई ऐसी प्रतिमा, ठीक है, जो हमें पॉजिटिव फील कराती है, ऐसी कोई स्टैचू जिसकी तरफ हम देख रहे हैं, उसकी तरफ धारणा दे रहे हैं। ध्यान, devotion, meditation on the divine, यानी कि धारणा के बाद ध्यान की जो स्टेट है, जो स्टेज है, वो हम अचीव करते हैं। Samadhi, यूनियन विद द डिवाइन, तो आत्म तत्व का परमात्म तत्व के साथ मिलना, जुड़ना, यूनियन होना, ठीक है, तो उस पॉजिटिव ऑब्जेक्ट और डिवाइन के साथ एक होने का फील करना, उससे एक होने का अनुभव करना, वो एक स्टेट होती है समाधि की। तो पहले हम धारणा देते हैं, देन ध्यान, देन समाधि की जो स्टेट है हम उसको अचीव करते हैं। तो इसको मैं प्रॉपर तरीके से समझाऊंगा हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक होगा अंतरंग और बहिरंग में, ठीक है। नेक्स्ट अब हम इसको समझ लेते हैं mental health according to WHO। तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के अकॉर्डिंग mental health की डेफिनेशन वो यही है, ठीक है। इसमें आप अपनी डेफिनेशन नहीं लिख सकते हैं, तो जो डेफिनेशन इसमें बताई गई है उसी डेफिनेशन को आपको लिखना है और उसी डेफिनेशन को आपको समझना है यहाँ पर। Mental health is defined as a state of well-being in which every individual realizes his or her own potential, can cope with the normal stresses of life, can work productively and fruitfully, and is able to make a contribution to his or her community. तो mental health overall healthy रहने की वो स्टेट है, वो कंडीशन है जिसमें आपको अपना पोटेंशियल पता होता है, आपको अपनी क्षमता पता होती है कि आप क्या कर सकते हैं और क्या नहीं कर सकते हैं, ठीक है। आप अपनी लाइफ के normal stresses, tension, depression etcetera जो obstacles है ना, उससे कोप अप कर पाते हैं, उसका सामना कर पाते हैं, इनका सामना करते हुए इनसे बाहर निकल आ पाते हैं, ठीक है। आप उसके बाद प्रोडक्टिवली और एंड फ्रूटफुली आप अपने वर्क को परफॉर्म करेंगे, जिससे आप अपनी सोसाइटी में प्रॉपर कंट्रीब्यूशन कर पाएंगे, अपना योगदान दे पाएंगे। तो ये जो डेफिनेशन है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है WHO की mental health के ऊपर, ठीक है। तो आपको यही सेम डेफिनेशन आपको आ, समझनी है, यही डेफिनेशन आपको याद करनी है और यही डेफिनेशन आपको एग्जाम में लिखनी है अगर ये आपका एग्जाम में आता है, ठीक है। तो इतना ही था हमारे इस पर्टिकुलर लेक्चर में। तो मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, साइनिंग आउट, नमस्ते।